Battery में mAh का Full-Form क्या होता है? बहुत कोई कहते हैं मिनट्स एंड आवर्स। ऐसा थोड़ी होता है कि बैटरी अगर 5000 mAh का है तो 5000 मिनट our तक चल जाएगा, ऐसा नहीं होता है ना। इसका मतलब होता है मिली एम्पियर आवर्स। सिंपल सा कंसेप्ट है, अगर किसी बैटरी का mAh मान लो 3000 है, ठीक है, तो एक घंटे में वो 3000 mAh किसी भी डिवाइस को प्रोवाइड कर देगा, ठीक है, और बैटरी खत्म हो जाएगा। देखो सिंपल है, एक बैटरी है 3000 mAh का, ठीक है, मतलब 3000 मिली एम्पियर पर आवर, और ये जो डिवाइस है ये 3000 मिली एम्पियर खाता है। तो अगर ये डिवाइस 3000 मिली एम्पियर का करंट खाता है, मतलब ये डिवाइस इस बैटरी से एक घंटे चल जाएगा, फिर बैटरी डेड हो जाएगा, ठीक है। तो क्या होता है कि जो टिपिकल स्मार्टफोन्स होते हैं ना, वो एक घंटे में ना 200 mAh use करता है। तो सिंपल है, इसी से हम लोग कैलकुलेट कर सकते हैं। अगर 3000 mAh का बैटरी है किसी फोन में और वो फोन 200 mAh per hour use करता है, तब 15 घंटे में 3000 खत्म हो जाएगा, बस हो गया ये। और वही अगर बड़ा डिवाइस है और उसमें 5000 mAh का बैटरी है, और वो डिवाइस भी क्योंकि मान लो उसमें अगर 4K recording होता होगा और आप कैमरा यूज कर रहे हो, तब वो 500 मिली एम्पियर हर घंटे भी ड्रॉ करता है। तो अगर 500 mAh use करेगा हर घंटे और बैटरी 5000 mAh का है, तो अगर 500 mAh use करेगा बैटरी हर घंटे और कैपेसिटी 5000 है, तो 10 घंटे चलेगा। Simple, mAh milli ampere hour.